नमस्कार दोस्तों, हिमालय हिमकोलिन जेल हिमालय नाम की कंपनी बनाती है, जो कि पूरी तरह से एक आयुर्वेदिक जेल है। दोस्तों, इस जेल के बारे में बहुत सारे कमेंट्स मुझे आए, जिसमें लोगों ने इस जेल से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे, जैसे कि इस जेल को कैसे इस्तेमाल करना है, इस जेल की क्या खूबियाँ हैं, क्या प्राइस है, कहाँ मिलेगा, किस तरह से आप इसको इस्तेमाल करें जिससे कि यह अपना इफ़ेक्ट दे, और क्या ये इफ़ेक्ट देता है, क्या शादीशुदा लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह की तमाम बातें हैं जो कि इस जेल से जुड़ी हुई हैं और लोगों के मन में ये सवाल उठते रहते हैं। साथ ही कई तरह की भ्रांतियां भी इस जेल के बारे में लोगों के मन में हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इन सारे सवालों का जवाब दूंगा, तो अंत तक वीडियो में बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, हिमकोलिन जेल का जो मेन फंक्शन है वो है आपके लिंग के ढीलेपन को दूर करना। इसके अलावा यह और किसी काम में नहीं आता है। इस जेल को या जेल के फॉर्म में होता है। इस जेल को जब आप इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके मसल्स में ब्लड के फ्लो को बढ़ा देता है, जिससे कि आपका जो मसल्स होता है वो ज़्यादा कठोर और उसका जो कड़ापन होता है वो ज़्यादा होता है। इस जेल में जो जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल की जाती हैं वो पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती हैं, जिसका कि इस्तेमाल आपके मसल्स को ठीक करने में किया जाता है, उनके जो ढीलापन होता है उसको ठीक करने में किया जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि इस जो जेल में है कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स, कौन-कौन सी जड़ी बूटियाँ मिली हुई हैं। दोस्तों, इस जेल में जितनी भी जड़ी बूटियाँ यूज की गई हैं वो सारी की सारी आयुर्वेदिक हैं और अधिकतर वो आयुर्वेदिक जो प्लांट होते हैं उनमें से ली गई हैं। और जो मेन जड़ी बूटी है उनमें है ज्योतिषमती, लता कस्तूरी, वथाडा, तो इस तरह की तमाम जड़ी बूटियां हैं जो कि इस जेल में डाली गई हैं। लेकिन जो मेन जड़ी बूटी है वो दो ही है, पहला ज्योतिषमती और दूसरा लता कस्तूरी। दोस्तों, ज्योतिषमती जिसके कि अंग्रेजी में हम क्लाइंबिंग स्टाफ ट्री भी बोलते हैं, ये इस जो प्लांट की जो जड़ी बूटियां निकाली जाती हैं इसका जो मेन काम है वो आपके जो मसल्स है उसमें ब्लड फ्लो को तेज करना है, जिससे कि जो आपका जो मसल्स में जो ढीलापन है वो ठीक हो जाए। और जो दूसरी जो जड़ी बूटी है लता कस्तूरी, उसका जो मेन काम है वो आपके जो कड़ापन है उसको बनाए रखना। तो ये दोनों जो जड़ी बूटियां हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हैं, इसीलिए इस जेल में जो इन जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव साबित होती हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इस जेल के प्राइस की। दोस्तों, जब इनिशियली ये जेल लॉन्च हुआ था तो उस टाइम इसका प्राइस 120 के आसपास था, लेकिन अभी जो ये जेल है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता चला गया है, जिसकी वजह से इसका प्राइस जो है थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया है। और अभी जब आप इस जेल को खरीदने जाएंगे तो इसकी प्राइस आपको 150 के आसपास मिलेगी। इस जेल को दोस्तों आप कहीं से भी खरीद सकते हैं, ये ओटीसी जेल है, यानी कि आप ओवर द काउंटर आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो किसी भी दुकान में जाएंगे तो वहाँ से आप इसको आसानी से परचेज कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसी कंपनियां इसको बेचती हैं, तो मैं उसका लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आपको आसपास नहीं मिल रहा है तो आप चाहें तो उस लिंक से भी उसको मंगा सकते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं कि इसके इफेक्टिवनेस की। दोस्तों ये जो जेल है वो इफ़ेक्ट कितना करता है ये डिपेंड करता है कि रोगी का जो रोग है वो कितना सीवियर है। अगर आपका जो रोग है वो सीवियर है तो ये जो जेल है वो ऐसे भी आयुर्वेदिक जेल है तो धीरे धीरे काम करता है। तो इसको आपको कुछ दिनों तक वेट करना पड़ेगा, इसके बाद ये इफ़ेक्ट करेगा। लेकिन चूंकि एक आयुर्वेदिक जेल है तो ये धीरे काम करेगा लेकिन काम जरूर करेगा। तो अब बस आपको जो इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो सही होना चाहिए, जो मात्रा है वो आपको सही लेनी है, तो ये जेल जरूर काम करेगा। अब दोस्तों बात करते हैं इस जेल को लगाने के सही तरीके के बारे में। दोस्तों ये जेल एक एक्सटर्नल क्रीम है, तो आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इसको एक्सटर्नल यूज के लिए यूज करना है। तो आप अपने जो स्किन होती है उसके बाहरी सतह पर इसको लगाना है और एक्सटर्नल यूज के लिए लगाना है तो ध्यान ये रखना है ऐसी जगह पे नहीं लगाना है जिससे कि ये आपके अंदर पहुंच जाए। तो आप अपने जो मसल्स हैं उसके ऊपर आप इसको आराम से लगाएं और लगाने के बाद एक दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है और बस ये आप इसका इस्तेमाल इसी तरह से आप कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इस जेल को आपको कितनी मात्रा में लगाना है और कितने दिनों तक लगाना है। दोस्तों इस बात का आपको खास ख्याल रखना है कि यह एक आयुर्वेदिक जेल है जो और का सारी जो आयुर्वेदिक मतलब दवाइयाँ हैं वो धीरे-धीरे काम करती हैं। तो इस जेल को आपको कम से कम दो महीने तक लगाना पड़ेगा और इस जेल को जो आप मात्रा लेंगे वो बिल्कुल आ, मतलब आप उंगली से ऐसे नाप सकते हैं, इतना सा मात्रा आपको लेना है जिससे कि आप जहां पर भी इसको लगा रहे हैं वहां पर वो अच्छी तरीके से लग जाए। ज़्यादा मात्रा में अगर आप लेंगे तो आपके जो स्किन है उसमें दाने निकलने की संभावना हो सकती है, इसीलिए आपको कम मात्रा में इसका इस्तेमाल करना है। अब दोस्तों अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि क्या इस जेल को हमेशा के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस जेल को आप एक से दो महीने तक इस्तेमाल करना है आपको और इसी में ही आपका जो रिजल्ट है वो आपको अच्छा देखने को मिलने लगेगा। तो और इस जेल को लगाने के बाद जो कंपनी है ये कहती है कि इसकी आदत नहीं लगती है और जो लोगों के रिव्यूज़ हैं इस जेल को इस्तेमाल करने के बाद वो भी यही कहते हैं कि इस जेल को लगाने के बाद आदत नहीं पड़ती है। अब दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सारे लोग पूछते हैं, और वह यह है कि क्या इस जेल को शादीशुदा लोग इस्तेमाल कर सकते हैं या कुंवारे लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान आपको इस बात का रखना है कि यह एक एडल्ट प्रोडक्ट है, तो यदि आप एडल्ट हैं तो आप इसका इस्तेमाल और आपको भी यह समस्या है तो फिर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं इस जेल से जुड़ी कुछ अहम बातें आपको बताता हूं। जैसे कि कुछ लोगों का यह कहना होता है कि बस आप संबंध बनाने के जस्ट पहले आप इस जेल का इस्तेमाल करें और फिर यह काम करने लगेगा। दोस्तों यह एक आयुर्वेदिक जेल है जो कि धीरे-धीरे काम करता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आपने इस्तेमाल किया और इसने अपना रिजल्ट दिखाना शुरू कर दिया। इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो आप कुछ दिनों तक इसको इस्तेमाल करेंगे, इसके बाद ही यह अपना रिजल्ट दिखाएगा।
अब दोस्तों, इसके साथ आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यदि आपने किसी भी रोग में सावधानी नहीं बरती तो फिर वो जो दवाई होगी उस रोग की वो कभी भी काम नहीं करेगी। जैसे कि यदि आपको पेट खराब हो गया हो और आप दवाइयाँ खा रहे हो और साथ में तली भुनी चीज़ें भी खा रहे हो तो आपका पेट कभी भी ठीक नहीं होगा, वो हमेशा ख़राब ही रहेगा। उसी तरह से जब आप इस जेल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको कुछ सावधानियां रखनी पड़ेंगी, तभी ये जेल अच्छे तरीके से काम करेगा, अदरवाइज ये काम नहीं करेगा। तो दोस्तों, वो जो सावधानियां हैं उनमें सबसे पहली जो आपको सावधानी वह यह रखनी है कि आपको किसी भी प्रकार का धूम्रपान नहीं करना है। दोस्तों, धूम्रपान से हमारा जो मसल्स है उसमें जो रक्त नलियां हैं वो जाम हो जाती हैं, जिसकी वजह से उन मसल्स ढीला पड़ जाता है, उनका कड़ापन लूज हो जाता है। और इस ये जो जेल है वो आपके मसल्स के जो रुकावट है रक्त नलियों में उसी को ठीक करता है। तो अब अगर आप अगर आप उसी को जाम कर देंगे तो वो कभी फिर काम नहीं करेगा। तो आपको किसी भी प्रकार का धूम्रपान इसमें नहीं करना है। साथ ही दोस्तों, आपको थोड़ा बहुत एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। सुबह हर रोज आपको एक्सरसाइज कीजिए हल्का फुल्का, उसके बाद आप देखेंगे तो ये ज़्यादा इफेक्ट करेगा। दोस्तों, अगर आपका पेट में ज़्यादा चर्बी जम गई है और आपके जो कमर का और आपके पेट के नीचे का जो हिस्सा है वहाँ पर ज़्यादा आपको फैट जमा हुआ है, तो कोशिश करें कि उस फैट को रिड्यूस करें। दोस्तों, जब वो फैट आप रिड्यूस करेंगे तो आप देखेंगे कि इस जेल का इफेक्ट ज़्यादा पड़ेगा। दोस्तों, इस जेल को इस्तेमाल करने से पहले इस्तेमाल की जाने वाली जगह को अच्छी तरीके से साफ कर लें। संभव हो तो साबुन से अच्छी प्रकार से धो लें, उसके बाद फिर उसको सुखा लें, उसके दो तीन मिनट बाद आप इस जेल का इस्तेमाल वहां पर करें। इसके बाद आप चाहें तो आधे घंटे बाद इसको धो सकते हैं। दोस्तों, हिमालय हिमकोलिन से जुड़ी जितनी भी जानकारी है वो सारी मैंने आपको इस वीडियो में दी। और इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके हम मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का ज़रूर जवाब दूंगा। और इसके साथ ही मैं वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूं। और वीडियो में अगर आप बने हुए हैं तो वीडियो में जाने से पहले लाइक ज़रूर करके जाएं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में दी हुई घंटी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, धन्यवाद।